कि नमस्कार किसान भाईयों आज हम जो हर्याना सरकार फरी में प्रोग्राम कर रही है फार्मर्स के लिए ट्रेनिंग दे रहे हैं उसके बारे में बात करेंगे जो आप यह स्क्रीन पर देख रहे हैं मैं 12 से 16 दिसंबर इंडो इजराइल सेंटर गया था घरोंडा करनाल वहां पर सभी सुविदाएं बिल्कुल फरी हैं अगर आप हर्याना के निवासी हो तो आपके लिए खाना पीना रहना सब व्यवस्ता सेंटर की तरफ से करवाई जाती है जिर्फ आपको वहां पर जाना हमने वाप नहीं नहीं टेक्नोलोजिस के बारे में सीखा नहीं नहीं जो हम परम प्रागत खेती कर रहे हैं धान गें हूं धान गेंगी उससे फार्मर्स को कुछ अलग कराने की का परियास है को चाहते हैं कि हम सबजीओं की तरफ भी अपना रुख करें तो यहां पर भूची नहीं नहीं टेक्नोलोजीस थी जैसे ओपन फिल्ड में आप करते ह च्पवाइन चैनल है उखार के विए लिए बीनट तो गूर्स हां अ बहुत सी नई नई टेक्नोलोजीस जिसके बारे में हमारी खलासे भी होती हैं और बाद में फिर हमें उपन फिल्ड में ले जाके उन के बारे में प्रैक्टिकल भी खलाए जाता है है तो तहु अश्या आपको दे दूँगा वहां से आप जाकर उस साइट पर जाकर आप वहां से पता लगा सकते हैं कब-कब सरकार ले ट्रेनिंग परवाइड कर वा रही है अपने सेंटर्स पर तो इसमें बहुत सी नहीं नहीं चीजें थी बहुत सी नहीं नहीं टेकनोलोजिस थी जैसे इंडो दोनों कोलाबरेट करके इन सेंटर्स को चला रहे हैं और जो भी टेकनोलोजी अपने पास आ रही है उसका इस्तेमाल करना कई नहीं हमारे लिए भी बहुत बेनिफिशियल है हमें भी वो कड़ते रहना चाहिए तो यहां इनकी फिल्ड में और गैनिक पर भी काम हो रहा था और जो हम केमिकल की केती करते हैं उस पर भी काम हो रहा था यहीं पर हमें नीरज भाई से मिलने का मुखा मिला जो और गनीक फार्मिंग को लेके साइकलिंग कर रहे हैं एक लाग गैरा हजार एक सो ग्यारे किलो मिटर वो ओल ओर इंडिया चलेंगी और इसी में आपको सर्टिफिकेट भी प्रवाइड करवाता है सेंटर जो कि आपका आगे पॉली हाउस लगाने में आपका बहुती मददकार साबित होता है वो कंपलसरी है वो सर्टिफिकेट होगा तब या पॉली हाउस के लिए अपलाई कर सकते हो और आपकी चीज़ें आगे बढ़ेंगे तो मेरा मकसद सिर्फ इस वीडियो को बनाने का यही था कि हमें सिर्फ वहां पर जाना है और जाकर जो भी हम नई नई चीज़ें सीख सकते हैं उसे बाद में आकर अपने खेट में अपलाई कर सकते हैं जो कि सरकार की मुहीं मसुरू से ही कि किसानों की आए दूगनी करना वो दूगनी ऐसे ही हो सकती है कि हम नहीं चीजों को अपने खेट में अपलाई करें नहीं टेक्नोलोजी के खेट में उतारें तो मेरा यही परियास है जैहिन नमस्कार